वक्रे टुन्डे माहा काई सुर्जे कोटी समप्रभा नेरे विग्नम कुरुमे देवे सर्वेकारिये सो सर्वदा मंगलं भगवान विष्नू जै स्री राम जै हन्मान संकट मोचन किरपानिधान जै हन्मान जै जै हन्मान तुलारासिवारों चार और पांच जून ये दो दिन आपके लिए बड़ा महत्पुन साबित होने वारा है क्योंकि चार जून को बुद्ध की सीधी चाल और पांच जून को सनी का वक्री होना बुद्ध और सनी दो ऐसे गरा हैं जो तुलारासिवारों को सबसे ज़्यादा प्रभावित करते है बुद्ध आपके लिए भग्य अस्थान का स्वामी है जबकि सनी आपके लिए सुख अस्थान का स्वामी है बुद्ध जब सीधी चाल में गोचर करेगा तो भग्य का सितारा चमकेगा लेकिन सनी जब वक्री होगा तो आपके सुखों में थोरी कमी आईगी आज हम आपको उपाई बताएंगे, जिस उपाई को करके अपने जीवन में आप बड़ी सफलता पा सकते हैं, जिस उपाई को करके अपने जीवन में आप सुक समरिद्धी से आगे बर सकते हैं, जिस उपाई को करके अपने जीवन में खुसाली और खुसी प्राप्त कर सकते ह तुलारासिवारो पुस्ष नच्छत्रे चार जोन को रात्री नौबच कर 55 मिनत तक धुरूब योग में पुस्ष नच्छत्रे जिसका स्वामी सनी और विरस्पती अपने परभाव से आपको परभावित करेगा सनी जो आपके लिए सुख अस्थान का स्वामी है विरस्पती जो आपके लिए प्राक्रम अस्थान का स्वामी है पुस्ष नच्छत्र में सनी और विरस्पती साथी बुद्ध की सीधी चाल सुर्ज के साथ बुद्ध की युक्ती यानि आपके जीवन में एक के बाद एक बड़ी सफलता एक के बाद एक बड़ी खुसकबरी एक के बाद एक सुख सौभग्य का योग समय आपके लिए बेहद अनुकूल रहने वाला है इस दोरान आपके जीवन में लाबुनते सुभग्य सुख समरिधी का योग बनेगा बुद्ध की सीधी चाल जो 3 जून से 2 जुलाई तक आपके लिए बड़ा सुभ होगा जिसके परभाव से आपका जीवन परभावित होगा लेकिन 5 जून को जब सनी वकड़ी होगा 144 दिनों के लिए सनी की गती उल्टी होगी जो आपके जीवन की गती को परभावित करेगा इस दोरान अपने जीवन में सुख संपत्ती प्राप्त करने के लिए अपने जीवन में सफलता उनती प्राप्त करने के लिए आपको छोटा सा उपाई करना होगा तुलारासिवारों पुस रचत्र में सनी विरस्पती का परभाव और असलेसा रचत्र में बुद्ध चंद्रमा का परभाव इस समय आपकी कुनली के लगन में केतू बैठा है लगने यानि आपके व्यक्तित्वे लगने यानि आपके जीवन में आपकी जो उपस्थिती है उसको केतू परभावित कर रहा है लगने में बैठा केतू आपके मिजाज को बदल रहा है आप अपने जीवन में सुख पाना चाहते हैं तरक्की प्राप्त करना चाहते हैं अपने कार्चेत्र में उन्नती चाहते हैं, जीवन में खुसी चाहते हैं, केत्व उसको परभावित कर रहा है, लेकिन पुस्न छत्र का सनी जो राभु केत्व और सुक्र का मित्र है, आपकी कुनली के पंचम भाव में गोचर कर रहा है, जिसके कारण आपकी जीवन में सनी का परभाव ज़्यादा परभावित करेगा, सनी आपके जीवन में समरिद्धी देगा, उन्नती लेकर आएगा, सनी के कारण ही तरक्की प्राप्थ होगी, सोचे वे काम पूरे होगी, आपका कॉन्फिदेंस सबसे ज़्यादा होगा, जो आपके परिवार के लिए, जो आपकी जीवन की उन्नती तरक्की के लिए, जीवन में खुसाली के लिए बड़ा महत्व रखता है, पुस्यन चत्र का सनी आपके प्रयास को सफल बनाता है, पुस्यन चत्र का सनी नई उर्जा से उत्साहित करता है, पुस्यन चत्र का सनी सुक सांती संपत्ती देता है, वही असलेसा नचत्र का बुद्ध जो आपके भाग्य को परभावित करता है, आपके इरादों को बुल बड़ी उपलब्दी एक के बाद एक बड़ी तरक्की एक के बाद एक बड़ी सफलता आप प्राप्त करेंगे। आपके लब लाइप में भी इसका प्रभाव देखने को बिलेगा। क्योंकि सुक्र जो आपकी जीवन का सुक संतुष्टी को प्रभावीत करता है। सुक्र के प्रभाव से आपकी जीवन में ऐसी संभावना बनेगी जो परिस्थिती को बदलेगा। बैभव साली प्राक्रमी, सुक संपत्ती और आपकी जीवन में अपनी लच्च की प्राप्ती का साहस देगा। बड़ा सुंदर समय है, बड़ा भाग्य साली योग है, जो आपकी जीवन में खुसी भी देगा, धन भी देगा, लाब, उनत्ती, सुभाग्य सम्रिद्धी का योग बनाएगा। लेकिन पांच जून को जब सनी वक्री चाल से गोचर करेगा, तो आपके सुख में कमी होने लगेगा, अगर आप उपाई नहीं करेंगे, तो जितना सुख मिलना चाहिए आपको नहीं मिल पाएगा, इसलिए हमारे बताएगए उपाई को आप अवस करें। अब आपकी कुनली में सनी की चाल उल्टी हो रही है, जो आपकी जीवन को परभावित कर रहा है, तो सनी की दृष्टी, सनी का परभाव, सनी के उपाई से ही अपने जीवन में आप लाब उनती, सुक समरिद्धी हासिल करेंगे, तो सनी को सुभ बनाने के लिए आप छोट सा उपाई करें सबसे पहले तो सनिवार के दिन पीपल के ब्रिच के नीचे तेल का दीपक जलाएं हनमान जी का दर्सन करें हनमान जी की पूजा करें साथ ही अपने जीवन के दुखों को दूर करने के लिए आप छोटा सा उपाई करें काला धागा लें पैर से लेकर अपने स पिर तक की लंबाई को उस काले धागे से नाप लें। फिर उस काले धागे को किसी सुपारी में लपेट कर पीपल के पेर के नीचे मिट्टी में दबा दें। साथ ही काले कपड़े में काली उरत बांद कर किसी चौराहे पर रख दें। साथ ही अपने दुख तकलीप को उस पोटली के साथ उसी चौराहे पर छोड़ कर बापस अपने घर आ जाएं। ध्यान रहे काले कपड़े में बंधे उरत को रखने के बाद उसको पलट करना देखें। आपकी जीवन की जो कस्ट है जो बाधा है उसे वो ही छोड़ कर आ जाएं। फिर आप देखेंगे कि आपके जीवन में तरक्की का योग बनेगा। आपका रुकाववा बिजनेस फिर से चलने लगेगा। आपकी जीवन में धन की कमी दूर होगी। आपकी जीवन में एक के बाद एक बड़ी सफलता की प्राप्ती होगी। आपके इरादे मजबूत होगे। प्रेम सम्मंद मीठे होगे। जीवन में विश्वास बढ़ेगा। आगे बढ़ने का साहस आपका प्राक्रम लाप देगा, खुसी देगा, सुख देगा, धन दे चुलारासिवारो, चार जून और पांच जून, दो दिन ऐसा है जो आपके लिए आपकी किस्मत को बदलने वाला, साबित होने वाला है। तो चार और पांच जून के दिन आप सनी का उपाई करें, आपके लिए सफलता आपके कदम चुमेगी, हर इच्छा पूरी करने की क दोसिस करें, तो आपकी जीवन में आपकी हर इच्छा पूरी होगी, आपके मन में उत्सा बढ़ेगा, सुक समरिद्धी बढ़ेगा, परिवार का बाता बरन अच्छा होगा, और आपकी जीवन में तरक्की आप राप्त करेंगे, क्योंकि आपकी कुनली में इस समय जो ग् परकार है, तुलारासिवारो के सत्तम भाव में राभू सुक्र का गोचर है, लगन में केतू बैठा है, पंचम भाव में सनी का गोचर, छठे भाव में विरस्पती मंगल, अस्तम भाव में बुद्ध और सुर्जे, जिसमें सनी जो बक्री चाल में चलेगा, अपने साथ र राभू और केतू को भी परभावित करेगा, तो सत्तम भाव में जो राभू बैठा है, लगन में जो केतू है, सनी के परभाव से परभावित होगा, तो सनी देव की पूजा करें, हनमान जी का धरसन करें, सनी को खुस करें, आपकी जीवन की सारी समस्या अपने आप समाप प्राप्त हो जाएगी और सनी के प्रभाव से ही आपकी जीवन में खुसाली लाव तरकी उनती आपको प्राप्त होगा सनी जब सुभ होगा तो आपकी जीवन में खुसियां लाव उनती आप प्राप्त करेंगे सनी के प्रभाव से ही आपकी जीवन में खुसाली बरहेगी औ और बुद्ध के प्रभाव से आप भग विसाली बनेंगे तुलारासिवारो चार और पांच जून आपके लिए बड़ा महत्पून होगा जो आपके जीवन में सुख धन लब और काम्याबी लेकर आएगा मिहन से काम करें हिम्मत से काम लें सनी देप की पूजा करें हनवान हनमान जी का दर्सन करें सब कुछ अच्छा होगा मनवान ची सफलता जीवन का सुख आप प्राप्त करेंगे और आपकी जीवन में बड़े अलाब और धन की प्राप्ती होगी आपकी परिसानियों का अंत होगा और आपकी जीवन में बड़ी खुस खबरी आपको प्राप् में किसी भी देवी देपता का नाम लिखें तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे इसी रासी फलकार्ज करम में तब तक के लिए मुझे आग्या दें आपका दिन सुभो जैसरी राम जैहरमान वक्रेटुंड महाकाई सुर्ज कोटी समप्रवा नेरे विग्नम कुरुमे दे भी सर्वेकारिये सो सर्वेदा मंगलं भगवान वेश्नो जैसरी राम जैहरमान जैसरी राम जैहरमान